मानिक राव ठाकरे जी, हमारे एआईसीसी के प्रवक्ता आदरणीय जयराम रमेश जी, पीसीसी चीफ आदरणीय भाई रेवंत रेड्डी जी, रेवंत रेड्डी को मैं देखता हूं तो मुझे राहुल गांधी जी जब मुझे अध्यक्ष बनाए थे तो मेरी उम्र भी बावन साल की थी और ये भी उतने ही उम्र के हैं रेवंत भाई। मल्लू भाटी जी हमारे सीएलपी लीडर आदरणीय उत्तम रेड्डी जी, पूनम प्रभाकर जी, वासिम रेड्डी जी, आदरणीय के Raju ji, Jeevan Reddy ji, ex PCC president V Hanumant Rao ji, Satyanarayan ji और साथ ही हमारे एआईसीसी के सभी सेक्रेटरीगण उपस्थित, मंच में उपस्थित सभी अतिथिगण और मेरे साथ आए हमारे मिनिस्टर भाई कवासी लखमा जी जो आपके Telangana से लगे हुए हैं और हर चुनाव में यहाँ आते हैं सीमावर्ती क्षेत्र में। आदरणीय साथियों, यह करीमनगर और Telangana दोनों का जब जब Telangana को याद किया जाएगा तब तब करीमनगर को भी याद किया जाएगा, क्योंकि यही वो शहर है जहां हमारे यूपीए के चेयरपर्सन श्रीमती सोनिया गांधी जी आके अनाउंस की थी कि Telangana बनेगा। आदरणीय साथियों, Telangana के लिए संघर्ष करने वाले सभी साथियों को मंच में भी बैठे हैं, जिसके बारे में जयराम रमेश जी ने कहा, उनको भी और मेरे सामने बैठे हुए हैं सबको Telangana राज्य के लड़ने वाले सभी साथियों को मैं नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं। उपस्थित पत्रकार मित्रों, साथियों, Telangana आपने मांगा, Telangana आपको मिला। क्या किसानों को दाम मिला? क्या नौजवानों को काम मिला? क्या बेरोजगारी दूर हुई? बेरोजगारी तो केवल एक परिवार के दूर हुई है।
केसीआर की। ये केटी रामाराव कौन है? उसको भी रोजगार मिला है। ये हरीश राव कौन है? उनको भी रोजगार मिला। कविता जी कौन है? मतलब रोजगार मिला तो केवल एक परिवार को मिला है। आ?
रिसेंटली लिकर स्कैम में ईडी एनफोर्समेंट उसको नोटिस दिया है। रिसेंटली।
अब इधर कर रहे हैं लिकर क्वीन। रोजगार तो देना था बेरोजगारों को, युवाओं को, लेकिन सारा रोजगार दे दिया अपने परिवार को। आदरणीय साथियों, अभी हमारे पूर्व वक्ताओं ने एक बात कही, एक मॉडल है भारतीय जनता पार्टी को गुजरात मॉडल है, दूसरा मॉडल है कांग्रेस का, वो छत्तीसगढ़ का है। राहुल जी अक्सर ये बात कहते हैं, पूरे देश के पैसा इकट्ठा करो, नोटबंदी लागू करो, किसानों के, गरीबों के, महिलाओं के, नौजवानों के, व्यापारियों के, छोटे व्यापारियों के, सब पैसा को बैंक में डालो और बैंक का पैसा उनके साथियों को दे दो। पूरे देश का पैसा दो तीन लोगों के लिए, चार लोगों के लिए। यह है गुजरात मॉडल। मोदी जी जब आए थे 2014 में तो उन्होंने कहा देश में गुजरात मॉडल लागू करेंगे। लेकिन मैं Telangana के साथियों को, करीमनगर के साथियों से पूछना चाहता हूं, इस गुजरात मॉडल से आपको कोई फायदा मिला? नहीं मिला। ये टीआरएस के जो मॉडल है उसको भी आपने देखा, एक परिवार को रोजगार दिया। लेकिन साथियों, कांग्रेस का मॉडल, कांग्रेस हमेशा आम जनता को ताकतवर बनाने का काम करती है। जब यूपीए की सरकार थी तो आपको शिक्षा का अधिकार, भोजन प्राप्त करने का अधिकार, रोजगार प्राप्त करने का अधिकार, सूचना का अधिकार, ये सब दिया।
और जब छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनती है और राहुल गांधी जी जब प्रचार करने हमारे छत्तीसगढ़ आते हैं तो उन्होंने कहा था कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनाइए, किसानों का कर्ज माफ होगा, किसानों के धान 2500 रुपया क्विंटल में खरीदा जाएगा, तेंदू पत्ता 4000 रुपया प्रति मानक बोरा से खरीदा जाएगा। राहुल गांधी जी ने तो हमको 10 दिन का समय दिया था, 10 दिन में आपको कर्ज माफी करना है। आदरणीय साथियों, हमारे तमाम राष्ट्रीय नेता छत्तीसगढ़ आए थे शपथ ग्रहण में, जो मंच में बैठे हैं, मनमोहन सिंह जी भी आए थे, अशोक गहलोत जी आए थे, सभी नेता हमारे छत्तीसगढ़ में आए थे शपथ ग्रहण में। राहुल जी इधर शपथ ग्रहण समारोह से निकले, एयरपोर्ट उनको छोड़ा, मैं घर नहीं गया साथियों, सीधा मंत्रालय गया। राहुल जी दिल्ली एयरपोर्ट उतरे, छत्तीसगढ़ के 19 लाख किसानों के 9,500 करोड़ रुपए हमने माफ कर दिया। 2500 रुपये हम खरीदना शुरू किया। आज Telangana में कहते हैं कि रायतू बंधु के तहत हम लोग 5000 रुपया कर देते हैं, अरे छत्तीसगढ़ में हम 9000 रुपया कर देते हैं। यहां धान की कीमत क्या है, कोई किसान हो तो बताइए। खरीदी सरकारी रेट तो एमएसपी तो 2060 और 2040 रुपया है, लेकिन बाजार में कितना बिकता है? 1500 रुपया। आपके यहां किसानों की संख्या अधिक है, रकबा अधिक है, लेकिन देश में सबसे ज्यादा किसानों ने यदि धान बेचा समर्थन मूल्य में तो कांग्रेस की सरकार जहां है छत्तीसगढ़ में। यहां 11 लाख किसानों ने धान बेचा समर्थन मूल्य में, छत्तीसगढ़ में 23 लाख किसानों ने, वहां 11 लाख में 60 लाख मीट्रिक टन धान खरीदा, छत्तीसगढ़ में 23 लाख किसानों ने 107 लाख मीट्रिक टन धान बेचा है 2040 और 2060 रुपया में। आदरणीय साथियों, ये भी प्रदेश किसानों का है, ये भी प्रदेश अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक, पिछड़े वर्गों का है, मेहनत कश लोगों का है, और मेहनत कश लोगों का सम्मान कहीं मिलता है तो कांग्रेस की सरकार में मिलती है, दूसरे कहीं नहीं मिलता। हमने राजीव गांधी किसान न्याय योजना लागू किया, गोधन न्याय योजना लागू किया, भूमिहीन श्रमिक न्याय योजना लागू किया। देश में कहीं नहीं दोस्तों, यहां भूमिहीन श्रमिक जो है, मजदूर है, उसको भी 7000 रुपया सालाना दे रहे हैं। यहां मिलता है? अरे तो हम तो छत्तीसगढ़ में 2 रुपये किलो में गोबर भी खरीदते हैं।
आ? गौमूत्र भी खरीदते हैं ताकि किसान मजबूत हो, गौपालक मजबूत हो। आपके यहाँ बेरोजगारी दर पाँच प्रतिशत से अधिक है तो हमारे यहाँ एक प्रतिशत से कम है ये बेरोजगारी दर, क्योंकि हमने कांग्रेस के नीतियों को, कार्यक्रमों को लागू किया। हमारे जितने बड़े नेता हैं, जयराम रमेश जी से भूमिहीन श्रमिक न्याय योजना के लिए कितने बहसें की। उन्होंने कहा कि भूमिहीनों के सर्वे कराइए, हमने सर्वे कराया, योजना बनाई और छह हजार रुपया दे रहे थे। पिछले साल तीन फरवरी के राहुल, राहुल जी कहाँ से पहला चेक हमने वितरित कराया। राहुल जी ने कहा कुछ कम और बढ़ा दीजिए, हमने कहा सात हजार रुपया। छत्तीसगढ़ में अभी बजट हमने प्रस्तुत किया छह मार्च को, होली के एक दिन पहले, नौजवानों को भी ढाई हजार रुपया बेरोजगारी भत्ता देने का हमने फैसला किया। ढाई हजार रुपया नौजवान साथियों के लिए। तो ये कांग्रेस की सोच है और यही मैं चाहता हूं, Telangana जिस उद्देश्य से बनाया गया है, जिस उद्देश्य से आपने मांग की है, यदि उसे कोई पूरा कर सकता है तो कांग्रेस पार्टी पूरा कर सकता है और ये हमारे नेता हैं, वो इसे पूरा करेंगे। और यदि आप मेरी बात से इत्तेफाक रखते हैं, विश्वास करते हैं, दोनों हाथ उठा के समर्थन करिए। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा गरीबों के, मजदूरों के, नौजवानों के, महिलाओं के लिए योजना बनाई और देश को आगे बढ़ाने का काम किया है। और लूटने का काम एक तो यहां की सरकार कर रही है, दूसरी दिल्ली की सरकार कर रही है। केवल लूटने का काम, देश को खोखला करने का काम। तो आज आपसे मैं निवेदन करना चाहता हूं कि हम गुजरात मॉडल भी देख लीजिए, भारतीय जनता पार्टी का कांग्रेस का मॉडल भी देख लीजिए, चाहे यूपीए की बात हो चाहे छत्तीसगढ़ सरकार की बात हो, इन दोनों के लिए मैं आपसे कहना चाहूंगा, एक तरफ आपको शक्तिशाली बनाने का काम और दूसरे तरफ कमजोर बनाने का काम। और यही कारण है कि हमारे नेता राहुल गांधी जी सात सितंबर से पदयात्रा उन्होंने शुरू की कन्याकुमारी को, और तीस जनवरी को श्रीनगर में उन्होंने कश्मीर में जाके उन्होंने समाप्त किया, इसलिए कि आप ताकतवर हो, आप शक्तिशाली बने। और ये नफरत जो फैला रहे हैं, उससे आपका भला होने वाला नहीं है। आपको, आपका तो वोट ले लेते हैं, चाहे इधर वाले हों चाहे उधर वाले हों, लेकिन नुकसान आपको उठाना पड़ता है, फायदा केवल उन लोगों को होता है। तो ये बात आप समझिए, अपने वोट की कीमत समझिए, आप अपने भविष्य को अंधकार मत बना, मत बनाइए। और आज भाई रेवंत रेड्डी और पूरी टीम जो बैठी हुई है, सीनियर साथी हमारे बैठे हैं, हमारे नौजवान टीम बैठी हुई है, और आदरणीय मानिक राव ठाकरे जी बैठे हैं, उसके रहनुमाई में आदरणीय जयराम रमेश जी, के राजू साहब, सार हनुमंत राव जी, सब लोग बैठे हैं। हमारे पूर्व अध्यक्ष रेड्डी साहब भी बैठे हैं, जब हम लोग साथ में अध्यक्ष थे। ये पूरी नौजवान पीढ़ी भी आपके साथ है। आदरणीय साथियों, नया Telangana बनाना है और वो आपके हाथ में है। और यही निवेदन आपसे करना चाहता हूं कि नया Telangana हमको गढ़ना है, बनाना है, जो आपका होगा, अपना होगा, हम सबको होगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबको प्रणाम करते हुए अपनी वाणी कहीं विराम देता हूं। धन्यवाद। जय जय हिंद, जय कांग्रेस।
धन्यवाद मुख्यमंत्री जी। आप जो आके इधर हम लोगों के किसान की जो हिम्मत बढ़ाए, जो छत्तीसगढ़ में आपने आज किसान के लिए पच्चीस सौ।